नमस्कार दोस्तों, Envirocademy पे आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, कुछ और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे बात करेंगे इस वीडियो लेक्चर में। हमारा पहला क्वेश्चन जो है एयर पोल्यूशन कंट्रोल डिवाइसेस से रिलेटेड है। चार ऑप्शन दिए गए हैं और हमें बताना है कि highest efficiency in controlling dust. ESP electrostatic precipitator जो है सेकंड मोस्ट एफिशिएंट डिवाइस है डस्ट को कंट्रोल करने के लिए। डेफिनेटली पहले नंबर पे जो है आपका फैब्रिक बैग आते हैं जो लगभग 100% जो है आपके, अ, सब माइक्रोन पार्टिकल्स को भी रिमूव कर देते हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर बेस्ट है, एफिशिएंसी के मामले में सेकंड पोजीशन पे है। बेस्ट इसलिए है क्योंकि ये, आ, आपका मॉइस्ट इन्वायरमेंट में भी काम कर सकता है, कोरोसिव इन्वायरमेंट में भी काम कर सकता है, जिसमें आपका फैब्रिक फिल्टर काम नहीं करते, फैब्रिक बैग काम नहीं करते, इसलिए इसको बेस्ट कहा जाता है। LCA life cycle assessment approach जो है इसको कंसीडर किया जाता है to reduce the impact of waste on environment. Life cycle assessment product का, अ, जो है क्रेडल टू ग्रेव पूरा का पूरा उसके, अ, रॉ मटेरियल के एक्सट्रैक्शन से लेकर डिस्पोजल तक का जो है पूरा घटना चक्र जीवन का, अ, इसमें हम देखते हैं। और ये बेसिकली, अ, बहुत सारे, अ, इसके फ़ायदे हैं, बहुत सारे इसके यूजेस हैं, बट वेस्ट को मैनेज करने में भी इसका बहुत बड़ा योगदान है। इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट जो है ये हमारे इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंदर बनाया गया है। EIA environmental impact assessment का पहला नोटिफिकेशन जो है वो उन्नीस सौ चौरानवे में 1994 में आया था। उसके बाद में बहुत सारी अमेंडमेंट हुई, फिर जो उसका, अ, नोटिफिकेशन आया जो अभी काम कर रहा है 2006 में two double zero six, twenty twenty draft EIA है। हालांकि, अ, बहुत सारे उस पर नेगेटिव कमेंट आए थे, इसलिए उसको अभी तक जो है लागू नहीं किया गया। कुछ अमेंडमेंट किए गए 2006 के अमेंडमेंट में ही, जो, अ, आपके 2020 में वो लागू करना चाहते थे उनको पूरा ना करके जो है थोड़ा-थोड़ा इन्होंने, अ, जो है, अ, अमेंडमेंट करके इम्प्लीमेंट कर दिया है 2006 की नोटिस, अ, नोटिफिकेशन में ही। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट। अगले क्वेश्चन में आपको चार गैसेस दिए गए हैं और आपको बताना है कि कौन सा ग्रीन हाउस गैस है। कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड और वाटर वेपर, ये तीनों जो हैं ग्रीन हाउस गैसेस हैं, नाइट्रोजन ग्रीन हाउस गैस नहीं है।
ब्लू बेबी सिंड्रोम, जिसको मेथेमोग्लोबिनीमिया भी कहते हैं, बेसिकली मेथेमोग्लोबिनिया जो है ये आपका एक डिजीज़ है जिसमें बच्चों का जो कलर है शरीर का वो ब्लू हो जाता है और उनको सांस लेने में तकलीफ़ होती है, दिक्कत होती है। ये बेसिकली जो छोटे बच्चे होते हैं उनके साथ में ज़्यादा ये प्रॉब्लम है। बड़े होने पे ये प्रॉब्लम नहीं होती है। ये केवल जो न्यू बॉर्न बेबीज़ हैं जो एक दो तीन चार ऐसे जो महीनों में बेसिकली होते हैं, उनका जो स्टमक होता है वो एल्कलाइन होता है और जब इंसान बड़ा हो जाता है, बच्चा बड़ा हो जाता है तो स्टमक जो है वो एसिडिक हो जाता है। तो अगर आपके पानी में नाइट्रेट जो है वो ज़्यादा हो तो वो नाइट्रेट वाला पानी जब बच्चे के शरीर में जाता है तो वहाँ पे वो रिड्यूस हो जाता है नाइट्राइट में और बीमारी कोज कर देता है ब्लू बेबी सिंड्रोम। तो अगर पानी में नाइट्रेट है तो ब्लू बेबी नाम की डिजीज़ होती है। अगर ये कहा जाए कि बीमारी किसकी वजह से होती है तो डेफिनेटली बीमारी नाइट्राइट ही करता है, परंतु पानी में क्या है? नाइट्रेट। वो नाइट्रेट बॉडी के अंदर जाता है, बच्चे के शरीर के अंदर जाता है और कन्वर्ट होता है नाइट्राइट में, और वो नाइट्राइट जो है ब्लू बेबी सिंड्रोम कोज कर देता है। तो का, काफ़ी बार क्वेश्चन में बच्चे गलती करते हैं, इन्होंने क्लियरली लिखा हुआ है वाटर पोल्यूशन कंटेनिंग, तो इसका आंसर आएगा आपका नाइट्रेट। ठीक है, डिजीज कोज्ड बाय नाइट्राइट है ना, ब्लू बेबी सिंड्रोम जो नाइट्राइट की वजह से होता है। Ecosystem comprise all the living organism and non living component in the area. Sites में तीन शेड्यूल हैं। अगर हम देखें शेड्यूल वन सबसे ज़्यादा प्रोटेक्शन देने वाला इसमें शेड्यूल है, जो बेसिकली आपके जो एंडेंजर्ड स्पीशीज़ हैं उनके प्रोटेक्शन के लिए आप कह सकते हैं कि जो अभी क्रिटिकली एंडेंजर्ड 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 स्पीशीज़ हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए ये शेड्यूल बनाया गया है। शेड्यूल टू जो है सेकंड लेवल का, मॉडरेट लेवल का प्रोटेक्शन इसमें दिया जाता है। तो इसमें जो है ये ज़रूरी नहीं है कि वो ही एनिमल्स हों जो आपके एक्सटिंक्ट होने वाले हैं, जो एंडेंजर्ड हैं, क्रिटिकल एंडेंजर्ड हैं। बट जो है इसमें वो भी आ, आपके एनिमल्स हैं जो आपके बेसिकली किसी महत्व जो मार्केट में जो चीज़ें चल रही हैं उनके बॉडी पार्ट जो हैं वो आ, आपके बहुत ज़्यादा सेल होते हैं किसी कंट्री में, तो उन सभी एनिमल्स को भी इसमें ध्यान रखा जाता है। तो सेकंड लेवल का बेसिकली ये प्रोटेक्शन इसमें है। थर्ड जो आपका शेड्यूल है इसमें जो है <clears throat> एक कंट्री दूसरी कंट्री से मदद मांगती है कि भाई देखिए आपके यहाँ पे जो है ये पर्टिकुलर एनिमल जो हमारे यहाँ पे पाया जाता है, परंतु उसकी डिमांड आपके यहाँ पे है, अगर आप हमारी सहायता करेंगे तो हम इनके ट्रेड पे कंट्रोल कर पाएँगे। तो बेसिकली तो एम जो है ट्रेड को कंट्रोल करने का ही है, खरीद फरोख्त जो होती है एनिमल्स की उनको कंट्रोल करने का ही है। परंतु जो शेड्यूल वन में ऑर्गेनिक आपकी स्पीशीज़ हैं जितनी भी आ, उसमें शेड्यूल वन में कुछ स्पीशीज़ के नाम लिखे हुए हैं, उनका ट्रेड हो ही नहीं सकता, उनके लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग नियम बनाए गए हैं। शेड्यूल टू में बेसिकली सेकंड लेवल पे आप कह सकते हो कि भाई सेकंड लेवल ऑफ प्रोटेक्शन इसमें है। और तीसरे में जो है इसमें केवल ये प्रावधान है शेड्यूल थ्री में, वो लिस्ट में वो एनिमल हैं जिनका डिमांड किसी एक पर्टिकुलर जगह पे पर्टिकुलर देश में ज़्यादा है, तो वो एक कंट्री दूसरी कंट्री के साथ जो है बात करके सहयोग के लिए कह सकती है कि भैया देखिए आप जो है इस तरीके से हमें सहयोग करो। तो आपका जो है इस प्रकार से आप प्रोटेक्शन के लिए हम देखें तो शेड्यूल वन सबसे हार्ड, शेड्यूल टू थोड़ा मॉडरेट और schedule three cooperation. Green house gases के बारे में जो है तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, इनको थोड़ा ध्यान से हम पढ़ेंगे। ये बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो ग्रीन हाउस गैसेस जो है रिस्पॉन्सिबल हैं ग्लोबल वार्मिंग के लिए, बिल्कुल सही बात। आपका ग्रीन हाउस गैसेस अगर नहीं होंगी तो हमारे यहाँ पे टेम्परेचर माइनस में पहुँच जाएगा, जैसा हम सभी लोग जानते हैं कि ग्रीन हाउस के बिना धरती पे तापमान जो है माइनस नाइनटीन डिग्री सेल्सियस पहुँच जाएगा। अभी कितना है ग्लोबल मीन टेम्परेचर, आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। ये स्टेटमेंट भी सही है। तीसरा स्टेटमेंट ट्रोपोस्फेरिक ओजोन जो है वो ग्रीन हाउस गैस है, ये स्टेटमेंट भी सही है। तो green house gases global warming के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, परंतु अगर ग्रीन हाउस गैसेस ना हो तो हमारे यहाँ पे टेम्परेचर बड़ा कम हो जाएगा और आपका ट्रोपोस्फेरिक ओजोन एक ग्रीन हाउस गैस है। तो वन टू एंड थ्री तीनों स्टेटमेंट सही है।
आपका अगला क्वेश्चन है कि इकोलॉजी जो टर्म है ये सबसे पहले किसने यूज़ की थी? चार्ल्स, सॉरी, इसका सही आंसर आएगा हेकल। ये आप जो है प्लीज़ ठीक कर देंगे। ये है आपका अर्नेस्ट हेकल, ठीक है। ये जो है गलत हाईलाइट हो गया है इसमें। सही आंसर आपका क्या है? अर्नेस्ट हेकल। अगला क्वेश्चन है with reference to nature Charles Darwin's theory of evolution by natural selection was to the natural the natural environment including biotic and abiotic factors. Option number D इस क्वेश्चन का सही आंसर है। तो बच्चों हमें पूरी पूरी उम्मीद है ये वीडियो लेक्चर सीरीज़ आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रूफ होगी। बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे कि सर अलग से एक प्लेलिस्ट बना दीजिए। हमने प्लेलिस्ट जो है बना दिया है टॉप पी वाई क्यू के नाम से। आप वहाँ पे जो है टॉप एम सी क्यूज जितने भी हुए हैं ये ट्वेंटी सेवन्थ लेक्चर है, सारे जो है देख सकते हैं। वहाँ पे हमने जो है उनको सबको एक ही प्लेलिस्ट में डाल दिया है। ये पीडीएफ आपको जो है ब्रॉडकास्ट लिस्ट में हमने फॉरवर्ड करा दिया है बच्चों, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। जो बच्चा अभी तक Envirocademy से एसोसिएट नहीं हो पाया है तो हमारा नंबर मेंशनड है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अपना नाम और ईमेल आईडी लिख के आप जो है एसोसिएट होने के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं। हमें व्हाट्सअप के मैसेज के माध्यम से हम आपको जो है ब्रॉडकास्ट लिस्ट में ऐड करा लेंगे बच्चों। God bless you, take care बच्चों।